सो now Heranba industry, अब देखिए Q1 की हमारी बात हुई थी कि Q1 के नंबर को देखकर हम यहाँ पर देखेंगे कि बाय कॉल यहाँ पर बन सकता है या नहीं, और उसके बारे में हम समझेंगे। तो हमें Q1 का रिएक्ट हमें करता हुआ दिख रहा है स्टॉक साढ़े छह परसेंट नीचे, दिन के निचले लेवल पर क्लोजिंग हो रही है। और यहाँ पर ये स्टॉक का यहाँ पर ये ऐसा रिएक्ट करना आप समझ ही गए होंगे कि Q1 के नंबर्स कैसे आए होंगे। तो बहुत ही छोटी कंपनी, अगर आप केमिकल सेक्टर की बात करें, heranba जो है इसका आईपीओ बहुत दमदार आया था, लेकिन आईपीओ से लेकर अब तक का टाइम ये रहा आपका सिक्स मंथ की कैंडलस्टिक चार्ट है, हर छह महीने की कैंडलस्टिक है, एक सिंगल रिटर्न आपको देता हुआ ये स्टॉक नहीं दिखा है। आपके सारे के रिटर्न जो है ना, जितने के जितने कमाए थे आपने, सारे वाइप आउट हो चुके हैं। यहाँ पर कुछ तो गड़बड़ है जिसकी वजह से यहाँ पर ये प्राइसिंग हो रही है। सबसे पहली बात तो यहाँ पर ये प्रॉब्लम यहाँ पर स्टार्ट हो गई थी हज़ार रुपए से, वो इसलिए क्योंकि मार्केट में जितने भी आईपीओ आ रहे थे बहुत ही ज़्यादा, अगर आप देखें वैल्यूएशंस हाई, कोई भी स्टॉक का आईपीओ आ गया, मतलब कोई भी आईपीओ आ गया, वो स्टॉक लिस्ट होने के बाद आप ये समझिएगा वहां से टेन टाइम भी हो जाता था। जी हाँ, ऐसे ही सिनेरियो चल रहा था ये 2021 के आसपास, यही टाइम था जब आईपीओ की दमदार लिस्टिंग हो रही थी। उसके बाद आया वैल्यूएशन का फेस कि वैल्यूएशन यहाँ पर देखिए, पी रेशियो देखिए कितना हाई है, यहाँ पर तो बिल्कुल ही यहाँ पर ना आपका बहुत ही महंगे स्टॉक्स हो गए हैं। वहीं से इसने करेक्शन स्टार्ट कर दिया और ये स्टॉक भी जोमेटो, आप पीबी फिनटेक ले लीजिए, जितने भी स्टॉक लिस्टेड हुए थे ज़्यादातर उनके साथ यहाँ पर गेन्स वाइप आउट कर दिए और ये लूज कर गया पूरा। और यहाँ पर लोगों ने जिन्होंने हाईएस्ट लेवल पर लिए थे उनका पैसा बहुत ज़्यादा यहाँ पर अभी फंसा हुआ है। तो अभी जैसा कि मैंने आपसे कहा कि कुछ तो गड़बड़ है, देखिए कुछ तो बहुत ज़्यादा गड़बड़ नहीं है अगर आप देखें तो। जब लिस्टिंग हुई थी उस वक्त गड़बड़ था, इस वक्त जो है ना वैल्यूएशंस कंफर्ट है, ये तो यहाँ पर है बात, लेकिन अभी भी सुधार नहीं है। एक जगह से अगर सही होता है तो एक जगह चीजें खराब हो जाती हैं इस स्टॉक के अंदर, तो ये यहाँ पर हुआ है। लेकिन इसे स्टॉक के ऊपर नजर तो रखेंगे, इसे वॉच लिस्ट में मैं कहता हूं इसे वॉच लिस्ट में आप लगा के रखिए और इस पर सिर्फ और सिर्फ देखना है, इसे खरीदना नहीं है, इसे सिर्फ अभी देखना है, इसे सिर्फ और सिर्फ एनालाइज करना है बस। 1375 करोड़ की मार्केट कैप वाली कंपनी है जो कि यहाँ पर स्मॉल कैप कंपनी है और बहुत बड़ा मार्केट कैप अभी नहीं है आपका, ये बात ध्यान रखिएगा। जितना मार्केट कैप है उतना ही नेट सेल्स है। और यही रीजन है कि छोटे मार्केट कैप की वजह से मैं आपको ये कंपनी सजेस्ट कर रहा हूं वॉच लिस्ट में लगाने के लिए कि जब यहाँ पर चीजें बदलेंगी तब हम इसकी तरफ देखेंगे, या फिर जब यहाँ पर वैल्यूएशंस और थोड़ी सस्ती हो जाएंगी तो यहाँ पर एक छोटा सा रिस्क लेकर हम अपना काम बना सकते हैं बस। लेकिन फिलहाल जो है वो नंबर्स क्या कहते हैं ये देख लेते हैं। तो ईपीएस यहाँ पर 16.33 है और पी रेशियो यहाँ पर 21.05 जब हमारी बात हुई थी, और कल का जो यहाँ पर क्लोजिंग था आपका मंडे के दिन तो आपका था यहाँ पर पी रेशियो 12.55 के आसपास का पी रेशियो। जी हाँ, 12.55 के आसपास का पी रेशियो, और आज देखिए कहाँ पर है, जबकि ये पी रेशियो आज स्टॉक डाउन गया है साढ़े छः परसेंट, तो उसके बाद आपको ये देखने को मिल रहा है। इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं यहाँ पर लॉस हुआ होगा, जिसकी वजह से पी रेशियो सडनली इतना अप हो गया है। जी हाँ, बिल्कुल लॉस हुआ है, लॉस यहाँ पर है, ये लॉस मेकिंग क्वार्टर रहा है इनके लिए। और यहाँ पर अगर आप देखें तो अब यहाँ पर वो वैल्यूएशन कंफर्ट इस वक्त नहीं दिखाई दे रहे जो 12.55 पे थे। ये बात समझिएगा, ये क्वार्टर खराब आया है तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा रिटर्न की उम्मीद नहीं है अभी। लेकिन एक सबसे बढ़िया बात इस स्टॉक की ये है, बुक वैल्यू आपके पास है। भले ही देखिए स्टॉक, अच्छे स्टॉक्स तब खरीदे जाते हैं जब उनमें कोई दिक्कतें होती हैं, क्योंकि हम heranba को हज़ार रुपए के आसपास नहीं ले पाए, हमें नौ सौ रुपए के आसपास हमें लेने में दिक्कत हो रही थी, लेकिन एक्चुअल में और वहाँ पर होने भी चाहिए थी। जो फंडामेंटल स्टडी करते हैं उनको यहाँ पर हुई भी होगी नौ सौ रुपये पर, वो समझ गए होंगे वैल्यूएशंस बहुत महंगी है, ये अगर करेक्ट होने पर आया ना तो ये मेरे पैसे ले डूबेगा। वही यहाँ पर हुआ, जो समझ गए वो समझ गए थे। तो अभी यहाँ पर 201 की बुक वैल्यू है, यानी कि रियल वैल्यू है इसकी, इसके स्टॉक की प्राइस है, और उसके आसपास ही ये बिल्कुल स्टॉक। तो यहाँ पर इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि वैल्यूएशन कंफर्ट आना स्टार्ट हो चुका है इस स्टॉक के अंदर। और देखिए लगभग लगभग 2022 सितंबर के बाद ये दिक्कतें इसके अंदर स्टार्ट हो गई थी। लगभग 34% का नेक्स्ट क्वार्टर में नेगेटिव नेट सेल इस वक्त आई है 275। आप क्वार्टर दर क्वार्टर देखिए, मैंने आपसे कहा था क्वार्टर दर क्वार्टर देखिएगा, इसका क्वार्टर दर क्वार्टर बहुत अच्छा प्रदर्शन है नेट सेल्स में, 5.78% प्लस में ग्रोथ आई है, और पिछले क्वार्टर में यही ग्रोथ है माइनस फाइव पॉइंट सेवेंटी फोर परसेंट थी। तो ग्रोथ यहाँ पर आपका आई है, ये पहला क्वार्टर है, ये आप ध्यान रखिएगा। नेट सेल के व्याप पर बहुत अच्छा रहा है, नेट सेल बहुत सही, इसमें कोई शक की बात नहीं। ईयर ऑन ईयर बेसिस देखिए, यहाँ पर दिक्कत है ना, नेट सेल कम हुई है, नेट प्रॉफिट कम हुआ है, इसकी वजह से यहाँ पर ना आप क्वार्टर दर क्वार्टर ही देखें, जिस कंपनी के अंदर अगर दिक्कत आ गई फाइनेंशियली तो आप उसे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जज मत करना, क्वार्टर दर क्वार्टर बेसिस पर ही जज करना, क्योंकि क्वार्टर दर क्वार्टर आपको पता चलेगा कि बिजनेस कैसा चल रहा है कंपनी का ये है। और इन क्वार्टर्स को देख के पता चल रहा है कि बिजनेस थोड़ा सा यहाँ पर एक तरीके से ना गिरावट आई है इसके अंदर, बिजनेस है गिरा, गिरा, मतलब उसके अंदर ग्रोथ यहाँ पर कमी हुई है। और अब प्रॉफिट की बात करें तो आप देखिए यहाँ पर 2022 से सितंबर में 47 करोड़ था, उसके नेक्स्ट क्वार्टर में 12 करोड़ रह गए, उसके नेक्स्ट क्वार्टर में 11 करोड़, अभी यहाँ पर लेटेस्ट क्वार्टर 2023 जून Q one minus five point sixty one crore. लगातार नेट प्रॉफिट तो कम हो रहा था, लेकिन अब ये क्वार्टर इनके लिए लॉस मेकिंग हो चुका है, सो दैट ये यहाँ पर है और नेगेटिव 150% की यहाँ पर आपको नेगेटिव ग्रोथ देखने को मिली है क्वार्टर दर क्वार्टर। तो इसी वजह से आपको एक डिप मिल रहा है साढ़े छः परसेंट का, और इसकी वजह से मैं यहाँ पर बाय कॉल तो नहीं लूंगा।
क्योंकि यहाँ पर चाहे जितना सस्ता बना रहे, अगर वो एक अलग बात है कि किसी ने भी पैसे डाले और स्टॉक चल गया, वो एक अलग बात है। पैसे वो खींचेगा, वो स्टॉक गिर जाएगा। वो यहाँ पर अपने को उस चक्कर में नहीं पड़ना है। हम देखते हैं लॉन्ग रन कि लॉन्ग रन में ये स्टॉक कैसा रहेगा। तो फिलहाल बाय कॉल यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं है, नई खरीदारी बहुत कम मत करिएगा, ज़्यादा बेहतर है। अभी फिलहाल यहाँ पर नेगेटिव ग्रोथ है। हालांकि अगर किसी को लग रहा है कि नेट सेल के बिहाफ पर ये क्वार्टर अच्छा निकला है तो फिर आप इधर की तरफ देख सकते हैं। लेकिन मैं कहूँगा अगर कोई बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड भी है heranba को खरीदने के लिए, बहुत ही छोटी क्वांटिटी से काम चलाइएगा, बहुत ही छोटी। अगर आप 100 लेना चाह रहे हैं शेयर्स, मैं यहाँ पर रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ अभी, ये ध्यान रखिएगा। लेकिन अगर आप अपनी तरफ से भी अगर आप इसकी तरफ वॉच कर रहे हैं और आप लेना चाह रहे हैं 100 शेयर्स, तो मैं कहूँगा कि आप 50 शेयर लीजिए, 50 शेयर्स बाद में खरीदने के लिए रखिए, ज़्यादा बेहतर रहेगा। इसमें क्या होगा, आपका एवरेजिंग भी हो जाएगी और आपका नीचे प्राइस भी आ जाएगा। आप फंसने जैसा यहाँ पर काम नहीं होगा आपका। और शायद यहाँ पर प्रमोटर, यहाँ पर ना आप देखिएगा, यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न, प्रमोटर तो ठीक ठाक है बिल्कुल, प्रमोटर ने बढ़ाई भी है एक्चुअल में। अगर आप देखें 2023 से, अ, जून में बढ़ाई भी है, हल्की सी स्टेक बढ़ाई है। यहाँ पर आप देखिए एफ I S बिल्कुल जीरो हो चुके हैं, कभी 2.27 थी इसी क्वार्टर में पिछले साल, यहाँ पर आपका 0% है। आपका डी I S का भी यहाँ पर समझ में नहीं आ रहा, डी I S भी बेच बाच के निकल रहे हैं। यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर 24.21%। तो इसी वजह से मैं कहूँगा कि ये क्वार्टर से थोड़ी सी होप थी, लग रहा था। और उसी वक्त मैंने आपसे कहा था कि खरीदारी करके मत जाइएगा, पहले क्वार्टर देख लेते हैं, 5% का अप एंड डाउन जो भी होगा देख लेते हैं, उसके बाद यहाँ पर डिसीजन लेते हैं बाय कॉल का। बाय कॉल नहीं है अभी, बिल्कुल भी नहीं है, परफेक्ट लेवल का इंतजार है। लेकिन हम देख रहे हैं एक chemical stock जो हमें एक बेहतरीन रिटर्न दे, और heranba ने अभी तक कोई बेहतरीन रिटर्न नहीं दिया है और ये स्टॉक गिर, लगातार गिरता जा रहा है। तो मेरा कहना यही होगा कि वॉच लिस्ट में लगाना, खरीदने की कोशिश मत करिएगा। आप देख रहे हैं इसका चार्ट किस तरीके से डाउन है, और अभी इसने जो है एक रेंज में काम करता है। ये चौदह सौ चौदह, सॉरी, four hundred fourteen, four hundred fourteen से यहाँ पर 336 पर अभी है, 353, 353 से 414 की एक रेंज में वर्क करता है ये लमसम लमसम मिड जून से अभी तक, और इसने वो रेंज तोड़ दी है। तो यहाँ पर जब तक ये 353 के ऊपर नहीं चलना स्टार्ट कर देगा तब तक यहाँ पर ना कुछ कह नहीं सकते इस स्टॉक के अंदर। निचले लेवल 313, 313 अगर टूटता है तो फिर प्रॉब्लम, और अगर ये ऑल टाइम लो है यहाँ पर इसका 270 के आसपास, ऑलमोस्ट 270 के आसपास, अगर ये भी ब्रीच होता है तो ये ऑल टाइम लो लगा देगा, और ऑल टाइम लो लगाएगा तो एक अच्छी बात नहीं है, लेकिन वैल्यूएशन सस्ती हो जाएंगी और ये अपने बुक वैल्यू के आसपास आ जाएगा शेयर। तो अगर किसी को एक स्टॉक चाहिए है केमिकल सेक्टर में ढूंढ रहा है, परेशानी है, फियर तो है, लेकिन अगर कोई रिस्क थोड़ा सा ले सकता है, रिस्क ले सकता है, तो जब भी ये आपका ऑल टाइम लो के आसपास मिले और अगर एक ऑल टाइम लो और लगा दे तो यहाँ पर आप थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं, रिस्क ले सकते हैं। उस वक्त हम लोग दोबारा यहाँ पर जो है कवर करके देखेंगे क्या हुआ। अदरवाइज ये अभी तक इंपॉर्टेंट लेवल अभी बरकरार है, तीन सौ तेरह रुपये अभी है, लेकिन एक रेंज जो है जिसमें ये चल रहा था काफ़ी टाइम से, वो रेंज टूट गई है। तो तीन सौ तिरपन के ऊपर वापस ये रेंज में आ जाएगा और तीन सौ तिरपन के नीचे तीन सौ तेरह है और तेरह, ये तीन सौ तेरह अगर टूटता है तो फिर प्रॉब्लम है, तो फिर ऑल टाइम लो कहीं ना कहीं देखने को मिल सकता है। तो तैयार रहिए इसमें heranba में, लेकिन अभी फिलहाल बाय कॉल नहीं है। जब हमें परफेक्ट लेवल मिलेंगे तब हम बात करेंगे। इसको वॉच लिस्ट में लगा के रखिए सर। तो उम्मीद है आप इस बात को समझे होंगे। आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए और अब बड़ी देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।